नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री मैया सम्मान की राशि पच्चीस सौ रुपये करने के प्रस्ताव को मंजूरी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक सोमवार को प्रोजेक्ट भवन में हुई है। सीएम Hemant Soren की अध्यक्षता में हुई बैठक में तीस प्रस्तावों को स्वीकृति मिली। कैबिनेट ने Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की राशि एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर पच्चीस सौ रुपये करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। दिसंबर महीने से महिलाओं को बढ़ी हुई राशि उनके खाते में भेजी जाएगी। इसी तरह अब साल में तीस हजार रुपये Hemant Soren सरकार महिला लाभुकों को देगी। बता दें, Hemant Soren कैबिनेट ने सोमवार को Jharkhand की करीब 50 लाख महिलाओं को बड़ी सौगात दी है। दिसंबर से इनके खाते में पच्चीस सौ रुपये आएंगे। Jharkhand कैबिनेट ने मैया सम्मान योजना की राशि एक हज़ार से बढ़ाकर पच्चीस सौ रुपये कर दी है। Jharkhand में विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले Hemant Soren सरकार ने आधी आबादी को बड़ा तोहफा दिया है। मैया सम्मान योजना की राशि ढाई गुनी बढ़ा दी गई। Jharkhand कैबिनेट ने इस पर मुहर भी लगा दी है। अब 18 वर्ष से उनचास वर्ष के हर वर्ग की महिलाओं को Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का लाभ दिया जा रहा है। Hemant Soren ने Jharkhand की महिलाओं को ठगा हिमंत बिस्वा। असम के मुख्यमंत्री सह Jharkhand भाजपा के चुनाव प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा ने मैया सम्मान योजना की राशि बढ़ाने के Hemant Soren सरकार के फैसले पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। हिमंता बिस्वा शर्मा ने Hemant Soren पर आरोप लगाया है कि Jharkhand के मुख्यमंत्री ने महिलाओं को एक हजार रुपये देकर उन्हें ठगा है। हिमंत बिस्वा शर्मा ने सोमवार को Hemant Soren सरकार के फैसले पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि अगर सरकार के पास संसाधन था तो पहले ही उन्हें महिलाओं के खाते में हर महीने पच्चीस सौ रुपये देने चाहिए थे। उन्होंने सिर्फ एक हज़ार रुपये देकर Jharkhand की महिलाओं को ठगा है। उन्होंने कहा है कि ऐसे फैसलों से Jharkhand में इंडी गठबंधन जीत नहीं सकता। हरियाणा की तरह Jharkhand में भी उसे मुंह की खानी पड़ेगी। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी के दबाव में आकर Hemant Soren की सरकार को Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की राशि बढ़ाने के लिए मजबूर होना पड़ा। उन्होंने कहा है कि सभी जानते हैं कि भाजपा की गारंटी सौ प्रतिशत पूरी होती है, इसलिए हरियाणा ने कांग्रेस नहीं भाजपा की गारंटी पर यकीन किया है। आज नक्सलियों का Jharkhand बंद, पुलिस अलर्ट। नक्सलियों ने 15 अक्टूबर को Jharkhand बंद बुलाया है। इसको लेकर Jharkhand पुलिस अलर्ट मोड पर है। पिछले दिनों नक्सली जया उर्फ मनोरमा की मौत के विरोध में भाकपा माओवादी ने 15 अक्टूबर को Jharkhand बंद की घोषणा की है। इसको लेकर भाकपा माओवादी की ओर से प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई। वहीं Jharkhand पुलिस नक्सलियों द्वारा Jharkhand बंद की घोषणा के बाद सतर्क हो गई है। Jharkhand में ईडी की बड़ी कार्रवाई, 25 ठिकानों पर छापेमारी। राजधानी रांची से लेकर चाईबासा एक बार फिर से सोमवार की सुबह ईडी की टीम ने कई ठिकानों पर छापेमारी शुरू कर दी है। ईडी की टीम ने आईएएस मनीष रंजन, मंत्री मिथिलेश ठाकुर के पीएस हरेंद्र सिंह, मंत्री के भाई विनय ठाकुर समेत कई विभागीय इंजीनियर से जुड़े 25 ठिकानों पर ईडी की टीम छापेमारी कर रही है।
पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के जल जीवन मिशन में अनियमितता से जुड़े मामले को लेकर ईडी की टीमें छापेमारी कर रही है। बता दें, जिन जगहों पर ईडी की टीम छापेमारी कर रही है उसमें रातू रोड स्थित इंद्रपुरी रोड में विजय अग्रवाल के आवास के अलावा हरमू और मोराबादी में भी छापेमारी चल रही है। गौरतलब है कि सोमवार की सुबह एक साथ ईडी की टीम एयरपोर्ट रोड स्थित ईडी ऑफिस से निकलकर अलग अलग ठिकानों पर पहुंचकर छापेमारी कर रही है। Jharkhand में 108 एम्बुलेंस सेवा दूसरे दिन भी ठप, मंत्री का आवास घेरा। Jharkhand में एम्बुलेंस सेवा दूसरे दिन भी ठप रहा। एम्बुलेंस ठप हो जाने से मरीजों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। एम्बुलेंस कर्मचारी वेतन भुगतान न होने से नाराज हैं और हड़ताल पर चले गए हैं। इससे राज्य में संचालित करीब 500 एम्बुलेंस का परिचालन बंद हो गया है। सोमवार को सैकड़ों कर्मचारियों ने स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के मोराबादी स्थित आवास का घेराव किया। कर्मचारियों का कहना है कि जब पुरानी company Messrs Jikitsa health care limited की जगह पर सिकंदराबाद की company EMRI green health services काम कर रही थी। निविदा समाप्त होने पर मेसर्स जिकित्सा ने दो महीने का वेतन नहीं दिया। वहीं EMRI green health services की भी निविदा समाप्त होने पर नई एजेंसी मेसर्स सम्मान फाउंडेशन को काम सौंपा गया है। कर्मचारियों को भय है कि एजेंसी के बदलने के बाद सितंबर माह का वेतन भी लंबित नहीं हो जाए। वहीं उनका कहना है कि उन्हें पीएफ की सुविधा भी नहीं मिलती है। Jharkhand के बासठ हजार पारा शिक्षकों को मिलेगा ईपीएफ का लाभ। Jharkhand के बासठ हजार पारा शिक्षकों, सहायक अध्यापकों को ईपीएफ का तोहफा मिल गया है। राज्य कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी है। अब पारा शिक्षकों के मानदेय से हर महीने अठारह सौ रुपये ईपीएफ में कटेंगे। वहीं राज्य सरकार अपनी ओर से उन्नीस सौ पचास रुपये अलग से देगी। राज्य सरकार ने सभी टेट पास प्रशिक्षित और अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों के पंद्रह हजार मानदेय के बेस पर ईपीएफ की कटौती होगी। बता दें, पारा शिक्षकों के मानदेय से बारह प्रतिशत जबकि सरकार मद से तेरह प्रतिशत ईपीएफ में भुगतान होगा। 28 अगस्त को Jharkhand सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम के साथ हुई वार्ता में ईपीएफ और एक हजार रुपये मानदेय में बढ़ोतरी की सहमति बनी थी। फिलहाल मानदेय में बढ़ोतरी नहीं हो सकी है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के कार्यकारिणी की बैठक में इस पर निर्णय लिया जाएगा और मानदेय में एक हजार रुपये की बढ़ोतरी की जाएगी। आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ की हड़ताल दसवें दिन भी जारी। Jharkhand राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संयुक्त संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर सोमवार को दसवें दिन भी आंगनबाड़ी सेविका व सहायिका की अनिश्चितकालीन हड़ताल जारी रही। जिला अध्यक्ष देवंती देवी की अध्यक्षता में जिले भर की सेविका व सहायिका झंडा मैदान में धरना पर डटी हैं। धरना में मुख्य रूप से महासंघ के प्रदेश महामंत्री अशोक कुमार सिंह नयन व प्रदेश सलाहकार प्रयाग प्रसाद यादव उपस्थित रही। जिला अध्यक्ष देवंती देवी ने कहा है कि जब तक हमारी आठ सूत्री मांग पूरी नहीं होती है तब तक हड़ताल जारी रहेगी। प्रदेश महामंत्री अशोक कुमार सिंह नयन ने कहा है कि कैबिनेट की बैठक में हमारी आठ सूत्री मांगों पर सरकार विचार नहीं करती है तो आंदोलन और तेज किया जाएगा।
सीटों के बंटवारे और जेएमएम प्रत्याशी चयन के लिए शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन अधिकृत। Jharkhand vidhansabha chunav को लेकर झामुमो केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक सोमवार को रांची में हुई है। इसमें केंद्रीय समिति ने गठबंधन या सहयोगी दलों के साथ सीटों के बंटवारे एवं पार्टी प्रत्याशियों के चयन के लिए Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन और कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन को अधिकृत किया है। रांची के हरमू स्थित सोहराय भवन में सोमवार को झामुमो केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक संपन्न हुई है। इस बैठक में Jharkhand vidhansabha chunav 2024 पर चर्चा, सांगठनिक स्थिति पर विचार विमर्श, सदस्यता अभियान की समीक्षा के साथ साथ वर्तमान राजनीतिक परिस्थितियों पर चर्चा हुई है। झामुमो के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन एवं कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन को गठबंधन या सहयोगी दलों के साथ विधानसभा सीटों के बंटवारे एवं पार्टी के अधिकृत प्रत्याशियों के चयन के लिए केंद्रीय समितियों द्वारा अधिकृत किया गया है। Jharkhand के सभी मेडिकल कॉलेजों के डॉक्टर आज भूख हड़ताल करेंगे। कोलकाता में डॉक्टर 170 घंटे से अधिक समय से भूख हड़ताल कर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी कड़ी में आईएमए, जेडीएन और एफएआईएमए के राष्ट्रव्यापी आह्वान पर टीम Jharkhand उनके समर्थन में आगे आई है। Jharkhand के मेडिकल कॉलेज के प्रतिनिधियों ने सोमवार को बैठक की और देशव्यापी आह्वान पर टीम Jharkhand ने निर्णय लिया है कि Jharkhand के सभी मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर मंगलवार की सुबह छः बजे से शाम छः बजे तक भूख हड़ताल पर रहेंगे, जिससे सभी वैकल्पिक और गैर आपातकालीन सेवाएँ बंद रहेंगी। यह एक शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन होगा और आपातकालीन सेवाएँ चालू रहेगी और उनमें समुचित स्टाफ रहेगा। आपातकालीन सेवाओं के सुचारू संचालन को सुनिश्चित कराने के लिए उन विभागों में डॉक्टर की संख्या भी बढ़ाई जाएगी। कैबिनेट में मुखिया संघ की मांग पर विचार नहीं होने से आक्रोश। Jharkhand प्रदेश मुखिया संघ सोमवार को Jharkhand सरकार के कार्यकाल के संभवतः अंतिम कैबिनेट में मांग को पूरी नहीं किए जाने पर आक्रोशित हैं। संगठन द्वारा Jharkhand सरकार के मंत्रियों एवं जनप्रतिनिधियों पर सब्ज बाग दिखाकर राजभवन के पास पिछले दिनों ग्यारह दिनी बेमियादी अनशन समाप्त कराने का आरोप लगाया है। संगठन के प्रदेश अध्यक्ष सोमा उरांव ने बताया है कि पाँच सूत्री मांग को लेकर किए गए बेमियादी अनशन स्थल पर सरकार के मंत्री, सांसद व जनप्रतिनिधि पहुँचे थे। सभी ने उनकी मांगों को जायज बताते हुए समय पर पूरा करने का भरोसा दिया था। उन्होंने बताया है कि विभागीय मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी स्वयं धरना स्थल पर पहुँचे थे और फिर प्रोजेक्ट भवन में कार्यालय कक्ष में मांग पूरा कराने को लेकर लिखित आश्वासन देकर सीएम हेमंत सोरेन का आभार प्रकट कराया था। इसके बाद आंदोलन समाप्त किया गया था। इसके बावजूद कैबिनेट में मुखिया संघ की मांग को शामिल नहीं किया गया है। सीएम हेमंत ने बांटा नियुक्ति पत्र। सीएम हेमंत सोरेन ने सोमवार को रांची स्थित प्रोजेक्ट भवन से चार सौ अंठानवे सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र का वितरण किया है। इस दौरान सीएम हेमंत सोरेन ने नियुक्ति पत्र प्राप्त करने वाले पदाधिकारियों को शुभकामनाएँ दी है। उन्होंने कहा, स्वास्थ्य के हर क्षेत्र में एक नई कड़ी जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। सीएम ने आशा जताई है कि सभी चयनित चिकित्सा पदाधिकारी स्वास्थ्य व्यवस्था को मजबूत बनाने का काम करेंगे।
सीएम Hemant Soren ने कहा है कि लिस्ट में महिला और पुरुष दोनों की ही सहभागिता है। सीएम ने कहा है कि नर्सिंग इंस्टीट्यूट में महिला के साथ पुरुष भी स्वास्थ्य व्यवस्था में अहम भूमिका निभाएं। सीएम ने कहा, स्वास्थ्य व्यवस्था सिर्फ बड़ी-बड़ी इमारतों के बनने से मजबूत नहीं होगा, अस्पताल में दवाइयां और नर्सिंग स्टाफ ही बेहद जरूरी है। चाईबासा के जंगल से दो आईईडी बरामद। भाकपा माओवादी की साजिश Jharkhand पुलिस ने नाकाम कर दी है। चाईबासा में सुरक्षा बलों ने नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के क्रम में जंगल से दो आईईडी बम बरामद किए हैं। उन्हें उसी स्थान पर नष्ट कर दिया गया है। बता दें, पिछले एक साल से उनके खिलाफ संयुक्त अभियान चलाया जा रहा है। पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोटो थाना क्षेत्र के तुम्बा हाका से बीडीओ बेड़ा के बीच जंगल एवं पहाड़ी क्षेत्र में सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के उद्देश्य से नक्सलियों ने पाँच पाँच किलो का दो आईईडी लगाया था। नक्सलियों के खिलाफ अभियान के क्रम में सुरक्षा बलों ने जंगल से उन्हें बरामद कर लिया और सुरक्षा के दृष्टिकोण से उसी स्थान पर बम निरोधक दस्ता की सहायता से उन्हें नष्ट कर दिया गया है। रांची में 18 और 19 को मुड़मा मेला, सीएम हेमंत को आमंत्रण। Jharkhand के रांची जिले में 18 और 19 अक्टूबर को प्रसिद्ध मुड़मा मेला का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए ऐतिहासिक राजी पड़हा जतरा समिति का एक प्रतिनिधिमंडल सोमवार को सीएम Hemant Soren से मिला और उन्हें मुख्य अतिथि के रूप में पूजा में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है। रांची जिले के मांडर प्रखंड में दो दिवसीय ऐतिहासिक मुड़मा मेला का आयोजन हर वर्ष किया जाता है। इसमें समृद्ध आदिवासी परंपरा और संस्कृति की झलक देखने को मिलती है। बता दें, Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren से सोमवार को Jharkhand मंत्रालय में ऐतिहासिक राजी पड़हा जतरा समिति के एक प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। मुख्यमंत्री को प्रतिनिधिमंडल ने 18 एवं 19 अक्टूबर को राजकीय परंपरागत ऐतिहासिक पड़हा जतरा समारोह के अवसर पर आयोजित पूजा में मुख्य अतिथि के रूप में सम्मिलित होने के लिए आमंत्रित किया है। सीएम हेमंत ने चतरा सांसद कालीचरण सिंह के स्वास्थ्य की जानकारी ली। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren सोमवार को राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स पहुंचे हैं। उन्होंने चतरा के सांसद कालीचरण सिंह और गुआ गोलीकांड के शहीद के वंशज दुर्गुरिया सिरका से मुलाकात की और उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली है। इस दौरान मुख्यमंत्री ने रिम्स प्रबंधन को मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने का निर्देश दिया। बता दें, Jharkhand के सीएम Hemant Soren रिम्स के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में इलाजरत चतरा के सांसद कालीचरण सिंह के स्वास्थ्य की जानकारी ली और उनसे बातचीत कर उनका कुशल क्षेम जाना है। मुख्यमंत्री ने चतरा सांसद के जल्द स्वस्थ होने की कामना की। बता दें, चतरा सांसद कालीचरण सिंह की तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें रिम्स के रेफर किया गया था। Jharkhand में अवैध चुनाव खर्च पर नजर रखेंगे एसएसटी एवं एफएसटी। Jharkhand vidhansabha chunav के दौरान आदर्श आचार संहिता उल्लंघन और अवैध चुनाव खर्च की निगरानी की जिम्मेदारी एसएसटी और एफएसटी को सौंपी गई है। Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने सोमवार को यह जानकारी दी है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा है कि Jharkhand vidhansabha chunav के दौरान इन्फोर्समेंट एजेंसी अवैध गतिविधियों को रोकने एवं उस पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने के लिए मुस्तैदी से काम करे।
हर स्तर पर इसकी मॉनिटरिंग की जाएगी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी Jharkhand के रवि कुमार ने कहा है कि स्वच्छ, निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण मतदान कराने के लिए निर्वाचन के कार्यों में लगे पदाधिकारी भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों का अनुपालन सुनिश्चित करेंगे। चक्रधरपुर में 24 घंटे बाद निकला विसर्जन जुलूस। चक्रधरपुर में रविवार को माता दुर्गा के प्रतिमा विसर्जन जुलूस के दौरान हुए विवाद के 24 घंटे के बाद सोमवार की शाम सभी पूजा समिति की ओर से विसर्जन जुलूस निकाला गया है। सोमवार को विसर्जन जुलूस के दौरान चक्रधरपुर की पवन चौक पर बनाए गए मंच पर पश्चिमी सिंहभूम जिला के DC Kuldeep Chaudhary, SP Ashutosh Shekhar, SDO, SSP समेत अन्य अधिकारी मौजूद थे। प्रशासनिक अधिकारियों की मौजूदगी में सिलसिलेवार तरीके से लाइसेंस नंबर के आधार पर विसर्जन जुलूस निकाला गया। सभी पूजा कमेटी की प्रतिमा पुरानी रूट के तहत पवन चौक, बाटा रोड, पुरानी रांची रोड, भगत सिंह चौक, थाना रोड होते हुए मुक्तिनाथ महादेव घाट पहुँची है। रविवार को सिर्फ चक्रधरपुर की पुरानी बस्ती स्थित आदिशक्ति दुर्गा पूजा समिति की प्रतिमा विसर्जन हुआ था। बाबूलाल ने सीएम हेमंत से पूछे पाँच सवाल। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से Jharkhand में जमीन घोटाले से जुड़े वकील सुजीत कुमार, जमीन कारोबारी संजीव पांडे और कुछ अंचल अधिकारियों के संदर्भ में सवाल पूछा है। पहला सवाल पूछा है कि सुजीत कुमार को पिछले सात दिनों से बिना किसी कानूनी प्रक्रिया के रांची पुलिस ने हिरासत में रखा है और मामले को दबाने की कोशिश हो रही है। अगर यह सच नहीं है तो जब मैंने कुछ दिन पहले यह सवाल उठाया था तो रांची पुलिस की ओर से कोई खंडन क्यों नहीं आया। वहीं दूसरी सवाल पूछा है कि अब तक जानकारी के अनुसार यह सामने आया है कि अंचल अधिकारियों ने करोड़ों रुपए इस दलाल वकील को दिए हैं। तो सवाल उठता है कि अंचल अधिकारियों के पास इतनी बड़ी राशि आई कहाँ से। वहीं तीसरा सवाल पूछा है कि अगर अंचल अधिकारियों ने केस मैनेज करने के नाम पर करोड़ों रुपए एक दलाल को दिए तो आपकी सरकार ने अब तक किसी अंचल अधिकारियों को गिरफ्तार क्यों नहीं किया है। भाजपा सत्ता में आई तो फिर स्कूल बंद करेगी और बिजली बिल होगा महँगा मंत्री। कोल्हान में जल, जंगल और जमीन आंदोलन की अगुवाई रहे देवेंद्र मांझी की शहादत दिवस पर श्रद्धांजलि देने पहुँचे आदिवासी कल्याण एवं परिवहन मंत्री दीपक बिरुआ ने कहा है कि भाजपा अगर फिर सत्ता में आई तो स्कूलों को बंद करने के साथ बिजली बिल भी महँगा कर देगी। Hemant Soren की सरकार ने राज्य में विकास की कई योजनाएँ शुरू की है, जिससे छात्र, किसान, गरीब और महिलाएँ सभी वर्ग लाभान्वित हो रहे हैं। मंत्री ने मुख्यमंत्री Hemant Soren की मांगों को दोहराते हुए केंद्र सरकार से बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए लौटाने का मांग की है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ये पैसा लौटा देती है तो राज्य और तेजी गति से विकास के पथ पर दौड़ने लगेगी। देवेंद्र मांझी को गरीबों का सच्चा मसीहा बताते हुए कहा है कि हमारी जिम्मेदारी है कि उनके विचारों को आगे बढ़ाए।
पाँच साल में पचास करोड़ का मालिक बना नितेश सिंह। नल जल योजना में करोड़ों के घोटाले से जुड़े मामले में ईडी Jharkhand सरकार के एक मंत्री आईएएस अधिकारी मनीष रंजन समेत कई विभागीय इंजीनियर्स से जुड़े 20 ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। बता दें, ईडी की इसी कार्रवाई के बाद एक बार फिर से गढ़वा के चिनिया प्रखंड स्थित बरवाडीह पंचायत के पूर्व मुखिया नितेश सिंह का नाम चर्चा में है। नितेश सिंह ने कम समय में ही गांव में करीब एक करोड़ से अधिक लागत से आलीशान घर बना लिया है। इतना ही नहीं, चर्चा है कि वो 50 करोड़ से अधिक संपत्ति के मालिक है। बता दें, साल 2021 में नितेश सिंह के पास पचास हजार नगद, छः हजार बैंक बैलेंस और पाँच भर सोना, बीस भर चांदी और बीस एकड़ जमीन थी। लेकिन इस पाँच साल में उनकी संपत्ति में बेतहाशा इजाफा हुआ है। यह सवाल उठने लगा है कि आखिर किसके संरक्षण में नितेश सिंह पाँच साल में पचास करोड़ से अधिक संपत्ति का मालिक बना है। ईडी की छापेमारी नहीं बल्कि राजनीतिक छापेमारी है मिथिलेश ठाकुर। सोमवार को Jharkhand में राष्ट्रीय जांच एजेंसी ईडी ने बड़ी कार्रवाई की है। इस दौरान मंत्री मिथिलेश ठाकुर के भाई और पीएस सहित कई विभागीय इंजीनियर से जुड़े 20 ठिकानों पर छापेमारी की गई है। इस मामले पर जब मंत्री मिथिलेश ठाकुर से मीडिया ने सवाल किया है तो उन्होंने कहा, आप जानते हैं कि निशाना क्या है, हम अब इन सब के आदी हो गए हैं। यह ईडी की छापेमारी नहीं बल्कि राजनीतिक छापेमारी है। अगर ईडी पारदर्शिता से काम करे तो हम पूरा सहयोग करेंगे। ईडी को कठपुतली नहीं बनाना चाहिए। लोकसभा चुनाव से पहले भी मुझ पर भाजपा में शामिल होने का दबाव था। हम किसी को पटखनी नहीं देते, सीधे पटक देते हैं, सीएम हेमंत। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने फिर से सत्ता में वापसी के लिए सोमवार को ठोस रणनीति बनाई है। पार्टी के विस्तारित केंद्रीय समिति की बैठक में लगभग आठ घंटे नेताओं ने मंथन किया है। इस दौरान बैठक में भाग ले रहे नेताओं से सुझाव लिए गए। दिन भर के व्यस्त कार्यक्रम से समय निकालकर मुख्यमंत्री सह झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष Hemant Soren ने बैठक में उपस्थिति दर्ज कराकर मौजूद नेताओं में उत्साह भरा। उन्होंने कहा है कि सभी चुनाव के लिए तैयार हो जाएं, भाजपा के भ्रम का जवाब देना है। बैठक के बाद उन्होंने मैया सम्मान योजना की राशि बढ़ाने के निर्णय का हवाला देते हुए कहा है कि हम किसी को पटखनी नहीं देते, हम सीधे पटक देते हैं। चुनाव की तैयारियों के संदर्भ में केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक हुई है। इसमें सभी जिले के जिला अध्यक्ष एवं सचिवों के साथ बातचीत में सुझाव लिए गए हैं। Jharkhand के वित्त रहित शिक्षा कर्मचारियों की पचहत्तर प्रतिशत अनुदान बढ़ोतरी प्रस्ताव लौटाया। Jharkhand के वित्त रहित शिक्षा कर्मचारियों की पचहत्तर फीसदी अनुदान बढ़ोतरी अटक गई है। शिक्षा विभाग की मंजूरी के बाद वित्त विभाग ने इस पर आपत्ति लगाकर संलेख की फाइल लौटा दी है। राशि का अभाव जताया गया है। वित्त विभाग ने स्पष्ट किया है कि वित्तीय वर्ष 2024-25 में वित्त रहित संस्थानों के लिए 100 करोड़ का प्रावधान किया गया है। पचहत्तर फीसदी अनुदान बढ़ोतरी होने से छप्पन करोड़ रुपए का अतिरिक्त भार होगा। वर्तमान में अनुपूरक बजट से अतिरिक्त छप्पन करोड़ का बजट आवंटन संभव नहीं दिख रहा। साथ ही राज्य सरकार द्वारा कई नई कल्याणकारी योजनाओं के लागू होने से राज्य कोष पर भी अतिरिक्त वित्तीय भार का वहन वित्तीय प्रबंधन के दृष्टिकोण से उचित प्रतीत नहीं होता है।
मधु कोड़ा मामले में ईडी को हाई कोर्ट जाने का निर्देश। मनी लॉन्ड्रिंग केस में झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा के विरोध सुनवाई पर लगी रोक हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को हाई कोर्ट जाने के लिए कहा है। ईडी ने झारखंड हाई कोर्ट के 8 नवंबर 2023 के आदेश को चुनौती दी है, जिसमें उसने prevention of money laundering act के तहत आरोप तय करने के विरोध कोड़ा की याचिका को स्वीकार करते हुए ट्रायल कोर्ट में आगे की कार्रवाई पर रोक लगाने का आदेश दिया था। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस संजय कुमार की पीठ को ईडी की ओर से पेश additional solicitor general SV Raju ने बताया है कि 77 गवाहों में से 25 की गवाही हो चुकी है। इस चरण में हाई कोर्ट को सुनवाई पर रोक नहीं लगानी चाहिए थी। झारखंड में सभी बीमारियों का इलाज सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि उनका प्रयास है कि हर क्रिटिकल बीमारी का इलाज झारखंड में ही सुलभ हो, मरीजों को इलाज के लिए दूसरे शहर जाना न पड़े। इसे लेकर राज्य सरकार न केवल स्वयं आवश्यक संरचना विकसित कर रही है, बल्कि निजी क्षेत्रों की भी भागीदारी बढ़ा रही है। इसी को ध्यान में रखकर रांची स्थित स्मार्ट सिटी में अपोलो के सहयोग से विश्व स्तरीय अस्पताल का शिलान्यास किया गया। इटकी में अजीम प्रेमजी फाउंडेशन द्वारा मेडिकल कॉलेज सह अस्पताल की स्थापना की जा रही है। मुख्यमंत्री सोमवार को प्रोजेक्ट भवन सभागार में सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारियों को नियुक्ति पत्र वितरण समारोह को संबोधित कर रहे थे। कांग्रेस नेता बेटी के साथ भाजपा में शामिल। Jharkhand vidhansabha chunav से ठीक पहले जमुआ के पूर्व विधायक सुकुर रविदास अपनी बेटी डॉक्टर मंजू कुमारी के साथ भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। सोमवार को रांची के हरमो स्थित भाजपा कार्यालय में आयोजित मिलन कार्यक्रम में दोनों ने भाजपा का दामन थाम लिया है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, प्रदेश चुनाव सह प्रभारी एवं असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने पार्टी का पटका पहनाकर दोनों का स्वागत किया है। पिता पुत्री को भाजपा में शामिल कराने के बाद झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री सह प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि पूर्व विधायक सुकुर रविदास और डॉक्टर मंजू कुमारी के हमारे साथ आने से पार्टी मजबूत होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या आपको मैया सम्मान योजना की राशि मिलती है या नहीं, हमें आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। Thank you.